Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इसमें हमने जो है हंड्रेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं हिंदी साहित्य से और हिंदी व्याकरण से। फिफ्टी क्वेश्चन रहते हैं तो वो भी हम कवर कर लेते हैं। फिर हम जो है नेक्स्ट टॉपिक के क्वेश्चंस और या हम कोई भी टॉपिक डिस्कस करेंगे। और मैंने आपसे लास्ट वीडियो में पूछा था पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी भाषा नहीं है। देखिए, इसमें ब्रज भी आती है, कनौजी और खड़ी बोली तो आती है, लेकिन बघेली नहीं आती है। ठीक है, तो जिन स्टूडेंट ने इसका आंसर ए दिया था उनका बिल्कुल सही है। एक बार मैं आपको जो है इसके कमेंट दिखा देती हूँ किन किन स्टूडेंट ने इसका आंसर दिया था, तो आप भी साथ में देख लीजिएगा। यहाँ आप देख रहे होंगे तो यहाँ पर जिन्होंने आंसर दिया है, जैसे शाश्वत उपाध्याय ने आंसर दिया है बघेली, और प्रीति सिंह ने इसका आंसर दिया है। ठीक है, और कविता भारती ने जो है आंसर दिया है इसका, ये यहाँ पर कविता भारती ने आंसर दिया है। और जो है सरिता कुमारी ने आंसर यहाँ पर दिया है। तो यहाँ पर आप सभी जो है अपने कमेंट दे सकते हो। सावित्री देवी ने आंसर दिया है, और जो दिया है भावेश दलाल ने, अखिलेश राजपूत ने, सावित्री देवी, ममता पांडे, इन सभी ने ए आंसर दिया है। ठीक है, जिन स्टूडेंट ने यहाँ पर ए आंसर दिया है उनका बिल्कुल सही है। ठीक है, तो आगे हम जो है क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है आज की क्लास का, और उससे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दे दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो शुरू कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारतीय परिवार की भाषा नहीं है? मराठी, गुजराती, मलयालम या हिंदी। तो भारतीय परिवार की भाषा नहीं है। आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और बताइए इसका आंसर आपके अकॉर्डिंग सही आंसर क्या हो जाएगा। तो मलयालम होगा। ठीक है, मलयालम जो है भारतीय परिवार की भाषा नहीं है, जबकि मराठी, गुजराती, हिंदी तो है। सी आंसर यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, बिहारी हिंदी की बोली का नाम है मगही, बघेली, छत्तीसगढ़ी या बुंदेली। तो यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा हमारा ए आंसर बिल्कुल सही होगा, मगही। ठीक है, बिहारी हिंदी की बोली का नाम जो है मगही है, ए आंसर बिल्कुल सही है। मीरा किसे अपना इष्ट देव यानी आराध्या मानती थी? श्री राम, विट्ठलनाथ, श्री कृष्ण या राधा। एक सौ तीन में आंसर बताना है और आउट ऑफ फिफ्टी आपके कितने क्वेश्चन सही होंगे वो आप मुझे बताइए, बताइएगा। तो एक सौ तीन में आंसर सही हो जाता है, वो श्री कृष्ण को अपना आराध्या मानती थी, है ना। उसने राजा, उसने जो है सारा जीवन कृष्ण साधना में अर्पित कर दिया। रैदास इनके गुरु थे और वैसे तो इन ये जो है राजा की पत्नी थी, है ना, राणा की पत्नी थी, बट इन्होंने सब कुछ त्याग दिया था सिर्फ श्री कृष्ण के जी के पीछे। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर सी आंसर।
अगला है स्वर ध्वनि के प्रकार है दीर्घ, प्लुत, ह्रस्व या उपरोक्त तीनों। तो स्वर ध्वनि के प्रकार हैं तो तीनों ही हैं। आंसर यहाँ पर दीर्घ भी होगा, प्लुत भी होगा और ह्रस्व भी होगा। डिटेल वीडियो बनाई हुई है मैंने स्वर व्यंजन के ऊपर, वो वीडियो आप देख लेना। निम्न में से अर्ध स्वर कहलाता है य, प, र या ल। अर्ध स्वर कहलाता है, तो यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा य और व जो है ना, ये अर्ध स्वर कहलाते हैं। ये आंसर सही है। महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित है? पहला, दूसरा, दूसरा चौथा, दूसरा चौथा या पहला चौथा। तो महाप्राण, अल्प प्राण, इसके ऊपर भी मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई हुई है। तो महाप्राण ध्वनियाँ यानी जो दूसरा और चौथा जो ये वर्ण होता है, मतलब व्यंजन है ना, दूसरा, दूसरी लाइन और चौथी लाइन जो है, ठीक है, ये आपकी महाप्राण ध्वनियाँ होती हैं। आंसर राइट हो जाए यहाँ पर सी आंसर। इनमें से कौन व्यंजन अल्प प्राण है? ख, थ, च या फ। तो अल्प प्राण जो है वो है स। च जो है हर वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा व्यंजन क्या होता है? अल्प प्राण, ठीक है। और दूसरा और चौथा व्यंजन जो होता है वो होता है आपका महाप्राण, ठीक है। इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? क, च, ट या य। तो स्पर्श व्यंजन नहीं है, आप वीडियो को पॉज कर लिया करो और यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा य। निम्नलिखित में से कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी हैं जो कंठ से निकलती हैं? तो आपके अकॉर्डिंग राइट आंसर क्या होगा, आपने देख लिया होगा। तो यहाँ ए आंसर बिल्कुल सही होगा, कंठ ध्वनियाँ है ना। क जो वर्ग है, क से जो है क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, तो क वाली जो है ये आपकी कंठ ध्वनियाँ है, यानी क, ख, ग, घ, ये वाली, ठीक है। अगला है हिंदी में श ध्वनि है, मूर्धन्य, तालव्य, दंत्य, ओष्ठ्य। तो श शलगम है ना ये, तो ये जो ध्वनि है ये तालव्य है, ठीक है। बी आंसर बिल्कुल सही होगा। कौन वर्ण ओष्ठ्य नहीं है? म, ब, उ या आ ओष्ठ्य नहीं है। आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर आ, ठीक है, क्योंकि ये एक जो है कंठ ध्वनि है। हिंदी दिवस इस दिन मनाया जाता है ग्यारह जून, चौदह सितंबर, अट्ठाईस सितंबर या दस अक्टूबर। तो हिंदी दिवस मनाया जाता है चौदह सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिकाल को चारण काल की संज्ञा किसने दी? रामचंद्र शुक्ल, वीरगाथा काल, गियर्सन या महादेवी प्रसाद द्विवेदी? आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा गियर्सन। सी आंसर सही है। गीता में कितने श्लोक हैं? सात सौ, ग्यारह सौ, अठारह सौ या इक्कीस सौ? तो ये है सात सौ श्लोक। ठीक है, गीता जो है श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिया गया ये जो है उपदेश है, गीता का उपदेश, और ये ना वेद व्यास द्वारा लिपिबद्ध किया गया। ये आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? नासिक्य देख लीजिए, आंसर सही हो जाएगा य। ठीक है, ण, ण, न, म, ये बाद के जो वर्ण होते हैं ना, ये नासिक्य व्यंजन है। तो हमारा आंसर सही हो जाएगा बी आंसर। श, श, स, ह कौन से व्यंजन है? प्रकंपी व्यंजन, स्पर्शी व्यंजन, स्पर्श व्यंजन या ऊष्म संघर्षी व्यंजन? आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर डी आंसर, ऊष्म संघर्षी व्यंजन। पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन है? ब्रजभाषा, खड़ी बोली, बुंदेली या बांगरू? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपको तो पता ही होगा UPTET में तो फोर्टी मार्क्स की ग्रामर ही आएगी, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत। तो वन सेवनटीन में आंसर राइट हो जाएगा बी आंसर। सर्वाधिक बोली जाने वाली खड़ी बोली है, ठीक है, कोरवी या खड़ी बोली, और इसके अलावा बांगरू, हरियाणवी, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी हैं। तो बी आंसर बिल्कुल सही है। हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई? मागधी, अर्धमागधी, शौरसेनी या पैशाची? आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर शौरसेनी। छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी के किस उपभाषा वर्ग के अंतर्गत आती है? पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी या पहाड़ी? एक सौ उन्नीस में आंसर, आंसर सही हो जाएगा बी आंसर, पूर्वी हिंदी। इसके अंतर्गत जो है अवधी, बघेली बोलियां भी आती हैं जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बोली जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, क्ष ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? मूल स्वर, घोष वर्ण, संयुक्त वर्ण या तालव्य? तो आंसर सही हो जाएगा संयुक्त वर्ण, ठीक है, जो दो वर्णों से बनती है। ठीक है, हिंदी शब्दकोश में क्ष का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? क, छ, त्र या ज्ञ? तो किस क्रम के बाद आता है?
तो देखिए आपको पता है क्ष का क्रम तो क वर्ण के बाद ही आएगा, है ना, संयुक्त व्यंजन है, मिलकर बनता है ये। तो आंसर क्या सही हो जाएगा यहाँ पर हमारा? ए आंसर। ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? ज्ञ, ज्ञ ज्ञानी है ना, ज्ञ से ज्ञान, तो ये ज्ञ और य से मिलकर बना है, ज और य से। बी आंसर बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? ब, ज, ह या स? 123 में बताइए। आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर डी आंसर। ठीक है, जो पहला और दूसरा व्यंजन होता है ना वो अघोष वर्ण होता है। ठीक है, अघोष वर्ण। और मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है अघोष और सघोष के ऊपर, वो वीडियो भी आप देख लेना। निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? ड, ज्ञ, ड़ या ड? तो संयुक्त व्यंजन है इसमें ब, जो दो वर्णों के संयोग से बनता है। ठीक है, बी आंसर बिल्कुल सही है। तुलसीदास का जन्म कहाँ पर हुआ था? मथुरा, काशी, राजपुरा या प्रयाग? तो 125 में आंसर सही हो जाएगा, सी आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, तुलसीदास जो है भक्तिधारा के कवि हैं। इनका जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजपुर नामक ये स्थान पर हुआ था और इनका सर्वलोकप्रिय जो ग्रंथ था रामचरित्र मानस, इसमें जो है श्री राम के चरित्र को समाज को एक पाठ देने के लिए बड़े ही मार्मिक ढंग से चित्रित किया गया। ठीक है, तो आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी आंसर बिल्कुल सही है। भरद्वाज मुनि का आश्रम कहाँ पर स्थित है? काशी, गोकुल, प्रयाग या अहिछत्र? तो भरद्वाज मुनि का आश्रम जो है ये प्रयाग में स्थित है। भगवान राम जो है अपने वन गमन के समय जो है उनके यहाँ पधारे थे भरद्वाज। ठीक है, सी आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, अक्षयवट कहाँ पर स्थित है? अजमेर, मथुरा, काशी या प्रयाग? तो अक्षयवट ये स्थित है प्रयाग में। प्रयाग मतलब किले में स्थित है। ऐसी मान्यता है कि भगवान राम अपने प्रयाग यानी प्रयाग आगमन के समय एक रात इस वृक्ष के नीचे रुके थे, अक्षयवट के नीचे, और जाते समय उन्होंने ये आशीर्वाद दिया था कि इस वृक्ष का कभी भी नाश नहीं होगा, इसीलिए इसका नाम जो पड़ा था अक्षयवट पड़ गया था। ठीक है, तो प्रयाग इसका आंसर होगा, तो डी आंसर बिल्कुल सही है। अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन है?
और मैं आपको बार बार बोल रही हूँ डियर, मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है हिंदी वर्णमाला के ऊपर, वो वीडियो आप देख लेना। तो च, छ, ज, य ये होता है ना वैसे तो, लेकिन इसमें जो च, ज, य यानी पहला, तीसरा और पांचवा जो वर्ण होता है वो अल्प प्राण होता है और दूसरा चौथा होता है महाप्राण। ठीक है, आंसर सही हो जाएगा बी आंसर। कौन वर्ण घोष नहीं है? र, त, स या ड। तो कौन सा वर्ण घोष नहीं है? तो ये हो जाएगा त। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से दंत्य वर्ण है य, च, त या उ, दंत्य वर्ण। तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा त। घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? मूर्धा, कंठ, तालु या दंत। तो ख का जो है ये है कंठ, है ना, क, ख, ग, घ, है ना, के मतलब के टी एम डी ओ, है ना, ये मैंने आपको बताया था ना। और मैंने इसका ये भी बताया था, क्या तुम मुझसे डरते हो, मतलब ओ, क्या तुम मुझसे डरते हो। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। ठीक है, ठीक है डियर, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से महाप्राण वर्ण है, मतलब दूसरा और चौथा। अब आप यहाँ देख सकते हो दूसरा और चौथा महाप्राण है, तो ये है थ, है ना। त के बाद जो थ है ये दूसरा है ना, और द और ध, ये ध जो है ये चौथा है, तो दूसरा और चौथा महाप्राण वर्ण है। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर ए आंसर। हिंदी की ब ध्वनि है दंत्य ध्वनि, ओष्ठ्य ध्वनि, वत्सर्य ध्वनि या तालव्य ध्वनि। तो प, फ, ब ये आपकी क्या है? ओष्ठ्य ध्वनि है। ठीक है, तो प वर्ग में जो आती है ओष्ठ्य ध्वनि है। निम्न में से दंत्य ध्वनि है क, छ, त, प, द मतलब दंत्य, तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा त। ठीक है, अगला जो है, निम्नलिखित ध्वनियों में से कौन सी दंतोष्ठ है? थ, फ, म या व। आंसर राइट हो जाएगा वो है आपका व। हिंदी की तालव्य ध्वनियां हैं, तालव्य यानी जो तालु से टच होती हैं।
तो ये हो गई आपकी च, छ, ज, झ, है ना। अगला है कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? पहला, तीसरा और पांचवा जो वर्ण होता है वो आपका क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था तो, है ना, अल्प प्राण। हिंदी शब्द कोश में सबसे पहले कौन शब्द आएगा? ऋग्वेद, ऋक्ष, ऋणु या ऋण? तो ये आएगा ऋक्ष, फिर आएगा ऋग्वेद, फिर आएगा ऋण, फिर आएगा रणु। ठीक है, बी आंसर सही है। राम काव्यधारा के प्रधान कवि का नाम बताइए। माधवाचार्य, शंकराचार्य, गोस्वामी तुलसीदास या रैदास? एक सौ उनतालीस में आंसर राइट हो जाएगा गोस्वामी तुलसीदास। ठीक है, इन्होंने अपने आराध्य, आराध्य यानी इष्ट देव की जीवन कथा का इन्होंने वर्णन किया है और जिसका निर्देशन जो है रामचरितमानस ये महाकाव्य है, इसमें मिलता है। तो सी आंसर बिल्कुल सही है। य, र, ल, व व्यंजनों को कहते हैं। स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो य, र, ल, व व्यंजनों को कहते हैं अंतःस्थ व्यंजन। ठीक है, बी आंसर बिल्कुल सही है। अगर आप वो वीडियो देख लेते हो ना तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? अनुस्वार, आयोग वह, अंतःस्थ या अकारांत। तो उनको कहते हैं अकारांत। ठीक है, कौन स्वर नहीं है? अ, उ, ए, ब। तो ये ब है क्योंकि ब तो व्यंजन है। ठीक है, निम्न में से कौन सा वर्ण घोष है? प, ट, द या फ? घोष, तो ये आपका है कौन सा? द। निम्नलिखित बोलियों में से पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है। अवधी, छत्तीसगढ़ी, भोजपुरी या बघेली। क्योंकि देखिए डियर, भोजपुरी जो है पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है, यह बिहारी उपभाषा की प्रमुख बोली है। ठीक है, तो सी आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म गलत है? अवधी पूर्वी हिंदी, ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी, भोजपुरी पूर्वी हिंदी या खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी। तो इसमें जो युग्म गलत है, तो देखिए अवधी जो है पूर्वी हिंदी है, ये बिल्कुल सही है। ब्रजभाषा पश्चिमी हिंदी, खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी है, लेकिन भोजपुरी पूर्वी हिंदी की उपभाषा नहीं है, क्योंकि बिहारी जो है उपभाषा, क्योंकि ये ना बिहारी उपभाषा की प्रमुख बोली है। ठीक है, बिहारी उपभाषा जो है इसके अंतर्गत मगही और मैथिली जो है बोलियां भी इसमें इंक्लूड है। सी आंसर सही है। भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं?
शब्द, व्यंजन, स्वर या वर्ण अक्षर। तो सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण, जिसको हम कहते हैं अक्षर। वर्णमाला किसे कहते हैं? शब्द समूह को, वर्ण समूह को, शब्द गणना को या व्यवस्थित वर्ण समूह को। तो वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। निम्न में से अल्पप्राण वर्ण कौन से हैं? पहला, तीसरा, पांचवा। तो आंसर सही हो जाएगा बी आंसर, ठीक है, क और ग। अगला जो है, हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? मूल वर्ण कितने हैं? तो ये बावन है, ठीक है, जिसमें तेरह स्वर, पैंतीस व्यंजन और चार संयुक्त व्यंजन आते हैं। देवनागरी लिपि में किए गए सुधार से संबंधित बाल गंगाधर तिलक द्वारा सुझाए गए फॉन्ट का फॉन्ट का क्या नाम है? Tilak font, font, Devanagari font या इनमें से कोई नहीं। और ये आज की क्लास के हमारे लास्ट क्वेश्चन रहते हैं जो कंप्लीट हो जाते हैं। 150 क्वेश्चन थे ये। तो ये होता है आंसर हमारे यहाँ पर ए आंसर तिलक फॉन्ट, ठीक है। और इसका आंसर आप सभी को कमेंट में बताना है। और डियर, आप ना सिर्फ ऐसे ही लिख देते हो कि एक सौ इक्यावन में ये, ठीक है, आप ऐसे नहीं लिखते हो क्विज आंसर और फिफ्टी वन फिफ्टी वन में जो भी आपका आंसर होगा वो, ठीक है। तो क्विज आंसर ज़रूर लिखा करो, क्योंकि तभी मुझे पता चलता है कि आपने क्विज़ का आंसर दिया है, ठीक है। तो इसका आंसर भी आपको कमेंट में करना है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या है चौदह, पंद्रह, अठारह या बाईस। तो इसका आंसर आपको ये YouTube के कमेंट सेक्शन में ही देना है, ठीक है। लिखना है क्विज़ आंसर और आपको फिर आपको बता देना है। और मेरा पर्सनल चैनल भी है स्टडी विद दीक्षा राठौर, तो वो भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहाँ पर भी लाइव क्लासेस होती हैं। तो इसका आंसर आपको कमेंट में देना है। So thanks for watching my video, do like share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।